नमस्कार, मैं हूं अविनाश पांडे और आप देख रहे हैं news one 11। आज एक ऐसी शख्सियत के बारे में आपको बताने जा रहे हैं जो किसी परिचय के मोहताज नहीं है, जिनके बारे में आपने पहले भी कई बार सुना होगा, लेकिन आज आपको उनसे जुड़ी कुछ खास बातें बताएंगे जिसे सुनकर शायद आपके जीवन में कुछ बदलाव हो सकता है। हम बात कर रहे हैं मोटिवेशनल स्पीच देने वाले Sandeep Maheswari के बारे में। इस भागदौड़ वाली जिंदगी में अपने लिए समय निकालना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि लोग अपने और अपने परिवार के लिए एक संतुलित जीवन की तलाश में लगे रहते हैं और इस संतुलित जीवन की तलाश में वो काफी परेशान भी हो जाते हैं। और तब लोगों को जरूरत होती है मोटिवेशन की, यानी कि प्रेरणा की। लोग अपने अंदर के निराशा को उस मोटिवेशन के जरिए हटाने की कोशिश करते हैं और यही काम Sandeep Maheswari करते हैं, लोगों के जीवन से निराशा को हटाने की। लोगों का कहना है कि Sandeep Maheswari की बातें सुनकर उनके जीवन में सकारात्मक बदलाव आते हैं। आज जिस मुकाम पर संदीप हैं, उन्हें यह मुकाम किसी विरासत में नहीं मिला है। दरअसल इस मुकाम को पाने के लिए संदीप ने दिन रात मेहनत की और तब जाकर यह मुकाम उन्हें मिली है। Sandeep Maheswari का जन्म दिल्ली में हुआ था और उनकी प्रारंभिक शिक्षा भी दिल्ली में ही हुई। उसके बाद किरोड़ीमल कॉलेज में ग्रेजुएशन की पढ़ाई के लिए एडमिशन लिया, लेकिन उन्हें पढ़ाई पहले ही छोड़नी पड़ी। Sandeep Maheswari के पिता एक बिजनेसमैन थे, लेकिन संदीप के पिता और उनके पार्टनर के बीच किसी बात को लेकर बात बिगड़ गई, जिसके बाद संदीप के पिता ने वो बिजनेस छोड़ दिया, जिसके बाद परिवार की स्थितियां काफी खराब हो गई। उस समय संदीप 10वीं कक्षा में पढ़ते थे। संदीप के पिता ने बिजनेस छोड़ने के बाद कई काम करने की कोशिश की, लेकिन बात नहीं बनी। 2 साल बीत जाने के बाद संदीप पर परिवार की जिम्मेदारियां आई और संदीप ने परिवार को वर्तमान स्थिति से उबारने के लिए कुछ करने की सोची, क्योंकि उनके पिता लगातार डिप्रेशन में जा रहे थे और इसको लेकर संदीप काफी चिंतित भी थे। हालांकि संदीप अपनी लाइफ में सब कुछ फेल होते हुए देख रहे थे और शायद यही कारण था कि उनके मन में यह बात बैठ गई थी कि सक्सेस पाना इम्पॉसिबल है। लेकिन एक दिन संदीप एक कंपनी के सेमिनार में गए और वहां जब उन्होंने देखा कि एक 21 साल का लड़का 2.5 लाख रुपए महीने कमा रहा है, तो उन्होंने सोचा कि जब वो लड़का ऐसा कर सकता है तो वो ऐसा क्यों नहीं कर सकते। हालांकि उस कंपनी में भी जुड़ने के बाद वो सफल नहीं हुए। उसके बाद उन्होंने मॉडलिंग की, लेकिन वहां भी बात नहीं बनी। उसके बाद संदीप ने फोटोग्राफी की, लेकिन मन मुताबिक कमाई नहीं हो पा रही थी। फिर संदीप ने सोचा कि क्यों न कुछ नाम कमाया जाए और इसके लिए उन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने की सोची। उन्होंने 12 घंटे के अंदर 100 Models के साथ मिलकर लगातार 10,000 फोटो क्लिक किए और इसे एक वर्ल्ड रिकॉर्ड बना डाला।
लेकिन इतना करने के बावजूद भी उनको सफलता नहीं मिल पा रही थी। फिर उन्होंने क्लाइंट्स को फोटो बेचनी शुरू कर दी और कहा जाता है कि इतनी नाकामियों के बाद कोई भी आदमी टूट जाता है, कोई भी आदमी घुटने टेक देता है, लेकिन संदीप के हौसले बुलंद थे और उन्होंने हार नहीं मानी और अपना काम करते रहे। उन्होंने अपनी एक वेबसाइट बनाई जिस पर इंडियन मॉडल्स और फोटोग्राफर्स के चित्र का बिजनेस होता है। आज इस वेबसाइट पर विश्व के सबसे ज्यादा भारतीय चित्र हैं और हर साल ये कंपनी करोड़ों रुपए भी कमाती है। Sandeep Maheswari आज भारत के नामी गिरामी व्यवसायियों में से एक हैं। उनकी वेबसाइट पर 10 लाख से भी ज्यादा भारतीय चित्र हैं और इस कंपनी के 45 देशों में 7000 से ज्यादा खरीदार हैं। संदीप लोगों को प्रेरणा देते हैं और उनकी कहानी भी लोगों को प्रेरित करती है और कहती है कि आप भी अपने जीवन में सफलता पा सकते हैं।
News One 11 के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन दबाएं।